हाई फ्रेंज इट समीर यर और अजम करने वाल एक बहुत स्पेशल टॉर्च का रिव्यू यह एक पॉकेट फ्लैश लैट है और बहुत स्पेशल है सबसे पहली बात जो इसे स्पेशल बनाती है वो इसकी प्राइजिंग इसे आप पात्सो रुपे के अंदर परचेस कर सकते हो जिया गाइस और इसमें आपको कस्टम का भी कोई इसू नहीं आएगा सेकेंड इस कि आपको इसमें जूमिंग का फीचर मिलता है इस तरीके से आप इसकी जो लाइट इंटेंसिटी है वो फोकस और डिफ्यूस कर सकते हो थर्ड इंग इस कि इस टॉर्च में आपको अब इसकी पैकेजिंग देख सकते हैं काफी सिंपल पैकेज में आता है कोई भी फैंसी पैकेजिंग नहीं है इसकी बिल्ड कॉलिटी की बात करें गाईस तो अब देख सकते हैं इसकी जो कम्प्लेट बॉड़ी वो मेटल से बनी है जो कि अलुमिनियम अलॉय है यहाँ पीछे जो क्लिकर बटन है वो आपको रॉबर का मिलता है उसे छोड़ दिया जाए तो कम्प्लेट बॉड़ी अलुमिनियम अलॉय से बनी है जो की काफी हाई क्वालिटी का है यहाँ पर आपको fins दिखाई देते हैं for heat dissipation यह torch मैंने काफी time यूज की है और यह बिल्कुल भी heat नहीं होती इसके बाद grip की बात करें तो आपको काफी अच्छी grip इसमें मिलती है due to its texture surface इसके दोनों position में काफी comfortable है which is very useful यह जब इसके lowest position पे होती है तो आप देख सकते हो य मेरे palm के size की है जो की काफी compact है इसी वज़े से जो gripping है इसके काफी बढ़िया है आप इसे trekking के लिए भी use कर सकते हो यहाँ पिछे से आप battery cap open कर सकते हो और यहाँ पर आप देख सकते हो battery cap में o-ring लगी हुई है जिसे जो सीले वो waterproof हो जाती है आपको by default इसमें यह battery holder मिलता ह है और यह battery cap मिलता है आप यहाँ देख सकते हो आप 3 AAA battery इसमें by default डाल सकते हो और इस cap की मदद से battery को इस torch में insert कर सकते हो यह पहला method था जिसमें आपको AAA battery डाल सकते हो second method है आप 18650 cell डाल सकते हो इसमें और तेसरा input option है कि यह cap निकल के आप इसमें 26650 cell डाल सकते हो so in total आपको यह 3 battery के input method मिलते है which is very good considering the price of this torch इसके operations के बाद करें तो काफ़े simple है आपको यह single click button मिलता है पीछे एक बार click करने से battery on हो जाता है और आप देख सकते हो यह bright mode पे है इस तरीके से आप इसकी जो concentration है वो focus और diffuse कर सकते हो इस button को light press करने से यह mode में cycle होता है bright, medium और low में उसके बाद यह strobe mode में चला जाता है and finally यह SOS mode में जाता है उसके बाद फिर से अगर आप इसे light press करोगे तो यह cycle करेगा और hard click से यह बंद हो जाएगा similarly अगर इस पे आप hard double click करते हो तो यह cycle होगा तो अभी हम इसका performance देख लेते हैं in real world करते हैं in real world झाल झाल अपने देखा इस torch का जो performance है काफी अच्छा है जिस price tag पे आपको यह मिलता है compared to that आपको काफी सारे feature and mainly इसका performance काफी अच्छा मिलता है इसकी range भी काफी अच्छी है Importantly आपको battery input के तीन option मिलते हैं और साथी में यह waterproof भी है so it is an add-on So अगर आप इस torch को purchase करना चाहते हो then certainly go for it आपको customs का भी कोई issue नहीं आएगा So that was it from today's review guys अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो then please hit the like button and comment करें अगर आपको कोई doubt हो अगर आप इस channel पर नए हो then please click here to subscribe to this channel या फिर नीचे red button दबा दीजिए to subscribe to this channel and please hit the bell notification icon ताकि मेरे upload कीगे सारे वीडियो सब तक पहुच सके Thank you very much for watching this video